Hello guys, welcome back to the channel. आज हम जिस स्टॉक की बात करने लग रहे हैं उस स्टॉक का नाम है Sirca Paints India Ltd company. ये देखिए, ये नवंबर 2020 में केवल एक सौ चौबीस रुपये के ऊपर ट्रेड करने लग रहा था और फिर जनवरी 2022 में ये दो सौ सतहत्तर रुपये के ऊपर ट्रेड करने लग रहा था और फिर अगस्त 2023 में ये चार सौ चार रुपये के ऊपर ट्रेड करने लग रहा था। एक बहुत ही अच्छी कंपनी है और एक लगातार एक अच्छे रिटर्न देने वाली कंपनी है ये। और हम आपके लिए ऐसे स्टॉक लेके आते हैं जिनमें बहुत ही ज़्यादा पोटेंशियल होती है और जो फ्यूचर में भी आपको एक बहुत ही अच्छे रिटर्न निकाल के दे सकते हैं। तो ये जो कंपनी है, ये जो स्टॉक है, ये भी उन्हीं स्टॉक में से एक स्टॉक है। इसमें जो प्रमोटर हैं उनकी जो होल्डिंग है वो 67% से ऊपर की बनी हुई है और एक बिल्कुल ही एक डेट फ्री कंपनी है ये। इसके ऊपर अभी जीरो डेट है और जो एफ आई आई की होल्डिंग है इसमें वो भी लगभग छः परसेंट की बनी हुई है और एक डिविडेंड देने वाली कंपनी है ये। तो अगर इसका बिजनेस मॉडल देखें तो ये जो कंपनी है ये लकड़ी की कोटिंग हो गया और जो सजावटी जो पेंट होते हैं उनका निर्माण करती है, उनकी बिक्री करती है और उनमें व्यापार करने का काम ये कंपनी करती है। तो इसके जो प्रमुख प्रोडक्ट हैं वो दीवार कोटिंग हो गया, लकड़ी कोटिंग हो गया, मेटल और जो ग्लास कोटिंग प्रोडक्ट होते हैं तो ये इसमें शामिल हैं। इसके अलावा ये अपने ब्रांड के अंडर में काफ़ी अन्य जो प्रोडक्ट हैं उनको भी बेचने का काम ये कंपनी करती है। जैसे कि इसका जो सिरका ब्रांड है उसके अंडर में ये लग्जरी इटालियन वुड्स कोटिंग हो गया, हाई एंड वॉल पेंट्स हो गया, तो इनको भी बेचने का काम ये कंपनी करती है। और इसका एक अन्य ब्रांड है यूनिको, इसके अंडर में ये mass market wood coating product होते हैं और उनको बेचने का काम ये कंपनी करती है। और इसका एक अन्य ब्रांड है आयोकोस, तो इसमें ये हाई एंड डेकोरेटिव हो गया, सॉलिड कलर फिनिशिंग हो गया और जो टेक्सचर कोटिंग होती है उनको बेचने का काम ये कंपनी करती है। और इसका एक अन्य ब्रांड है डुराटे विवियन, तो इसके अंडर में जो चिपकने वाले जो प्रोडक्ट होते हैं ये उनको बेचने का काम ये कंपनी करती है। तो मुख्य रूप से जो ये पेंट होते हैं जो दीवारों के ऊपर पेंट किए जाते हैं, लकड़ी के ऊपर पेंट किए जाते हैं, तो ये उनको बेचने का काम करती है। तो इसका जो रिवेन्यू आता है वो जो रिटेल होते हैं यानी कि दुकानों पे बेच के ये सत्तर परसेंट का रिवेन्यू जनरेट करती है। और जो ओ ई एम होते हैं यानी कि ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर होते हैं उनको ये बेच के तीस परसेंट का रिवेन्यू जनरेट करती है। और इसके जो क्लाइंट हैं उसमें लगभग छः सौ तिहत्तर ओ ई एम शामिल हैं। इनमें से जो प्रमुख हैं वो गोदरेज हो गया, जिंदल स्टेनलेस स्टील हो गया, इंडोलाइन हो गया, स्पेस वुड हो गया, पिरामिड हो गया, मास फर्नीचर हो गया, अल सोरग हो गया और जो सौंदर्य डेकोरेटर हैं वो इसके प्रमुख क्लाइंट हैं। और इस कंपनी के पास चार मैन्युफैक्चरिंग प्लांट हैं। और 2023 तक इस कंपनी के पास सताईस सिरका स्टूडियोज, 2500 से भी अधिक डीलर और 12 इसकी ब्रांचें और डिपो शामिल हैं। और इसकी जो प्रेजेंस है वो पिचासी से भी अधिक देशों में है। तो मुख्य रूप से ये जो कंपनी है ये एक पेंट बनाने वाली कंपनी है। तो ये था इसका बिजनेस मॉडल। यह एक स्मॉल मार्केट कैप कंपनी है। इसकी जो मार्केट कैप है वो सोलह सौ उनतालीस करोड़ की है। इसका जो बानवे वीक का हाई है वो चार सौ चौवालीस रुपया है और जो लो है वो दो सौ अठासी रुपया है। इसकी जो बुक वैल्यू है वो बावन रुपया दस पैसे है और एक डिविडेंड देने वाली कंपनी है ये। इसकी जो डिविडेंड यील्ड है वो जीरो पॉइंट पचास परसेंट की है। इसका जो आर ओ सी है वो पच्चीस पॉइंट तीन परसेंट का है और इसका जो आर ओ ई है वो भी काफ़ी अच्छा है, अठारह पॉइंट आठ परसेंट का है। और इसके ऊपर जो डेट ऑफ इक्विटी है वो बिल्कुल ही जीरो है। और जो प्रमोटर है उनकी कोई भी होल्डिंग प्लेज नहीं है। इस कंपनी के पास जो फ्री कैश फ्लो है वो दो सौ अठानवे करोड़ का है। इसके ऊपर जो करंट लाइबिलिटीज हैं वो उनतालीस करोड़ साठ लाख की हैं, जबकि इसकी जो टोटल एसेट है वो तीन सौ छब्बीस करोड़ की है। और ये जो स्टॉक है इसमें वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छी रहती है। इसकी जो सेल्स ग्रोथ है पिछले तीन सालों में वो पच्चीस पॉइंट तीन परसेंट के हिसाब से बढ़ी है। इसका जो ऑल टाइम हाई है वो चार सौ चौवालीस रुपया है और जो लो है वो केवल छियालीस रुपया है। और ये देखिए, ये जो कंपनी है ये प्रोज से भरी पड़ी है, कौन सी इसमें है ही नहीं। ये एक डेट फ्री कंपनी है, ये एक अच्छा प्रॉफिट जनरेट करने लग रही है और एक अच्छा डिविडेंड देने लग रही है। और इसके जो डेप्टर डेज हैं वो लगातार इम्प्रूव हुए हैं। ये देखिए, अगर आप इसकी सेल्स देखोगे तो सितंबर दो हज़ार तेईस में इसने चौरासी करोड़ की सेल्स की है। दिसंबर दो हज़ार तेईस में भी इसने बहत्तर करोड़ की सेल्स की है। इसकी जो अदर इनकम है क्वार्टर वाइज वो दो करोड़ एक करोड़ ऐसे हो जाती है। इसका जो नेट प्रॉफिट है क्वार्टर वाइज ग्यारह करोड़ का, सोलह करोड़ का, तेरह करोड़ का ऐसे हो जाता है। और ये देखिए, इसके पिछले बारह महीने की जो सेल्स ग्रोथ है वो सत्रह परसेंट की है। पिछले बारह महीने की जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो तेरह परसेंट की है। पिछले बारह महीने का जो सी ए जी आर है वो नेगेटिव आठ परसेंट का है। पिछले बारह महीने की जो रिटर्न ऑफ इक्विटी है वो उन्नीस परसेंट की है। और देखिए, ना केवल पिछले बारह महीने की बल्कि पाँच सालों के, तीन सालों के भी इसके जो रिटर्न है वो काफ़ी अच्छे हैं। और इसके ऊपर जो कर्जा भी वो बिल्कुल ही जीरो है। इसकी जो रिजर्व कैपिटल है वो दो सौ इकतीस करोड़ की है। और इसकी जो टोटल एसेट है वो लगातार बढ़ने लग रही है, दो सौ पचपन करोड़, दो सौ बासठ करोड़, तीन सौ बारह करोड़, अभी तीन सौ छब्बीस करोड़ की है। जो प्रमोटर है उनकी जो होल्डिंग है वो sixty seven point five five percent की बनी हुई है। और जो एफ I I की होल्डिंग है वो भी five point nine three percent की बनी हुई है। और जो डी I I की होल्डिंग है इसमें वो जीरो पॉइंट एट जीरो की बनी हुई है। और जो total number of share holder हैं इस कंपनी में उनकी जो संख्या है वो इक्यावन हज़ार नौ सौ ग्यारह है।
तो देखिए अभी इस स्टॉक का जो प्राइस है वो दो सौ निन्यानवे रुपये के ऊपर ये ट्रेड करने लग रहा है। एक बहुत ही अच्छी कंपनी है और एक फंडामेंटल काफ़ी एक स्ट्रॉन्ग कंपनी है। और दोस्तों किसी भी स्टॉक में आप पैसा लगाते हैं तो अपना खुद का रिसर्च भी ज़रूर करें और अपने रिसर्च के आधार पर ही किसी भी स्टॉक में आप पैसा लगाएं। तो एक बहुत ही अच्छी कंपनी है। अगर आप इसको बाय करके अगर थोड़े बहुत टाइम के लिए भी इसको होल्ड कर लेंगे तो आपको इसमें एक बहुत ही अच्छे प्रॉफिट दिखाई देंगे और आपके पैसे को आसानी से ये कई गुना तक ये मल्टीप्लाई कर सकता है। सो दोस्तों ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.